हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके चैनल Brainfood में। इस वीडियो में हम जो BA programme के जो स्टूडेंट हैं 1st semester के, जिनका डिसिप्लिन सब्जेक्ट है History का, History of India from earliest time to 300 CE, इसके यूनिट फर्स्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि आपने थंबनेल पे भी देखा होगा कि मैंने आपको इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में वीडियोस प्रोवाइड करवा रखी है। और इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि मैंने इसमें इस टाइप से इसको स्टार्ट कर रखा है ना, इस सीरीज़ को मैं ये करना चाह रही हूँ कि जितने भी यूनिट्स हैं उसके जो भी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे गए हैं उनके क्वेश्चन आंसर को मैं आपको प्रोवाइड करवाऊँ, जिससे कि बच्चों को ईजी हो जाए कि पेपर में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं और उनका हमें क्या रिप्लाई करना है। इट मीन्स उसके अंदर हमें क्या क्या चीज़ें लिखने की नीड है, तो इस टाइप से। और इससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि जिन बच्चों ने, अ, इसकी वीडियोस नहीं देखी होंगे, मतलब मैंने इसकी ना आपको क्लासेस प्रोवाइड करवा रखी है, हर चैप्टर की मैंने आपको डीप, अ, क्लासेस प्रोवाइड करवा रखी है, जिसमें मैंने आपको अच्छे से कंसेप्ट क्लियर करवा रखे हैं। जैसे कि आप स्कूल टाइम पे भी करते होंगे कि पहले आप चैप्टर्स पढ़ते होंगे उसके बाद क्वेश्चन आंसर पढ़ते होंगे, तो उसी टाइप से मैंने आपको इसमें पहले क्वेश्चन आंसर, वो क्वेश्चन आंसर बोल रही हूँ, इसके मैंने आपको जो चैप्टर की वो फुल एक्सप्लेनेशन है वो मैंने आपको प्रोवाइड करवा रखी है। अगर जिन बच्चों ने वो वीडियोस नहीं देखी होंगी तो देख लेना, मैंने वहाँ पे आपको नोट्स भी प्रोवाइड करवा रखे हैं उन अपने जो नोट्स हैं उसके, आ, तो आप उस pdf के थ्रू आप उसको रिवाइज भी कर लेना एक बार। अब इसके अंदर हम क्वेश्चन आंसर डिस्कस करेंगे कि किस टाइप से आपके क्वेश्चन पूछे जाएँगे हर यूनिट्स में से और किस टाइप से आपको इसके आंसर का रिप्लाई करना है। अगर बच्चों ने मुझे इसमें सपोर्ट किया तो मैं आपको ये कंटिन्यू करवाऊंगी। इट मीन्स हर चैप्टर के जो हर यूनिट है आपकी उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करूँगी और उसमें आपको आंसर क्या लिखना होगा उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। तो आइए अब हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि आप जानते हैं कि जो आपकी यूनिट फर्स्ट है उसका मत-, नाम क्या है, इतिहास लेखन की प्रमुख प्रवृत्तियां और स्रोतों का सर्वेक्षण। तो इसके अंदर जो आपका यूनिट फर्स्ट है ना, इसके अंदर आपका एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है जो हर साल एक तरीके से बोला जाए ना तो ये 20 एंड 15 मार्क्स के उसमें आता ही, आपसे क्वेश्चन पूछा ही जाता है। इसकी चाहे लैंग्वेज थोड़ी डिफरेंट हो सकती है बट क्वेश्चन यही होता है। अगर आप देखेंगे तो इसमें ये पूछता है ना कि इतिहास को जानने के स्रोतों का वर्णन कीजिए, जो हमारा प्राचीन भारत, प्राचीन भारतीय जो इतिहास है उसको जानने के क्या-क्या सोर्स हैं। अब कई बच्चों को तो सोर्स का मतलब भी नहीं पता होगा, तो मैं आपको बता देती हूँ कि सोर्स का आखिर में मतलब क्या होता है। स्रोत जो लिखा हुआ है हिंदी में, बट इसको इंग्लिश में सोर्स कहते हैं, तो इसका मतलब क्या है। तो जैसे कि अगर मैं आपसे पूछूं कि वाटर के सोर्सेज क्या हो सकते हैं, इट मीन्स वाटर हमें कहाँ कहाँ से मिल सकता है, तो आप क्या बोलेंगे कि हाँ बारिश के थ्रू हमें मिलता है पानी, और जो आपकी लेक होती है, झील होती है, जो पोंड, पोंड होते हैं, तालाब होते हैं, तो इनके थ्रू हमें पानी मिलता है। इट मीन्स हम उसको कहाँ कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो उसी टाइप से इसके क्वेश्चन का मतलब, इसका वो मतलब है ना कि आप प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में कहाँ कहाँ से पता कर सकते हैं, मतलब जान सकते हैं कि हमें कैसे पता है कि जो हमारा इतिहास है वो इस टाइप से है। अब आप पढ़ते हैं इतिहास की बुक के अंदर तो आप ये पढ़ते हैं कि हाँ अकबर होते थे, बाबर थे, या फिर जो महाराणा प्रताप, तो इन सब चीज़ों के बारे में पढ़ते हैं। तो आपको इन चीज़ों के बारे में कहाँ से पता चला, आखिर में इसके क्या स्रोत थे जिनके बारे में हमने प, हमें पता चला कि हमारा प्राचीन भारतीय इतिहास इस टाइप से है, तो उन्हीं हम सोर्सेज के बारे में पढ़ेंगे। अब इसके बारे में आप इसको स्टार्ट करते हैं। इसका आंसर ये है ना आपका कि प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के विभिन्न स्रोत, प्राचीन विभिन्न स्रोत है। प्राचीन भारतीय इतिहास के दो प्रमुख स्रोत हैं, इनमें आपके मेन टू इम्पॉर्टेंट सोर्सेज हैं। एक तो आपका है साहित्यिक स्रोत और दूसरा आपका है पुरातात्विक। एक आपका साहित्यिक है और दूसरा आपका पुरातात्विक है। जैसे कि आपको इसके नेम से पता चला होगा कि साहित्यिक स्रोत। अब साहित्यिक स्रोत में क्या हो गया कि कहीं पे आपको इसका साहित्य मतलब किसी चीज़ के बारे में लिखा हुआ मिला होगा आपको, जैसे आपके वेद हो जाते हैं, पुराण हो जाते हैं, तो ये सब क्या है, ये आपके साहित्यिक स्रोत आ गए। या जो बौद्ध धर्म की जो बुक्स हुआ करती थी, जैन धर्म की बुक्स होती थी, तो ये सब क्या है, हमारे इतिहास के बारे में तो हमें जानने का पता एक तरीके वो सोर्स के बारे में पता चलता है ना, इट मीन्स ये हमारे इतिहास के बारे में ही बताते हैं, तो इस टाइप से है। और दूसरा आपका है पुरातात्विक। पुरातात्विक चीज़ों में क्या हो जाता है, जैसे कि आप सुनते हैं कि एंटिक सामान है, ये एंटिक पीस है, मतलब कि बहुत पुरानी चीज़ है, तो हम चीज़ों को देख कर भी तो पता लगा सकते हैं ना कि लोग उस टाइम पे कैसे रहा करते थे। जैसे आपने देख रखा होगा कि सिक्के होते थे, पहले सिक्के किसके चलते थे, सोने के सिक्के चलते थे, चांदी के सिक्के चलते थे। तो हम एक आइडिया लगाते हैं कि हाँ उस टाइम की, उस टाइम जो पीरियड है वो टाइम पीरियड वो कैसा हो रहा होगा, बहुत अमीर वाला या थोड़ा सा मतलब उसमें गरीबी होगी, या फिर उस टाइम के लोग इस टाइप से वस्त्र पहनते थे, जो हम वस्त्र, जो हमें पुराने टाइम के जो वस्त्र मिलते हैं उसके थ्रू भी हम अपने प्राचीन भारत, भारतीय इतिहास का पता करते हैं। तो यही चीज़ें हैं कि ये कुछ इंपॉर्टेंट सोर्सेज हैं जिनके थ्रू हमें पता चलता है कि हमारा जो प्राचीन भारतीय इतिहास है वो किस टाइप से है। तो इसके अंदर आपने देखा कि जो साहित्यिक स्रोतों के अंतर्गत आपके आ जाते हैं धार्मिक साहित्य है, धर्मनिरपेक्ष, या जो महाकाव्य है आपका महाभारत, ये पुराण, इन सब चीज़ों से हमें अपने भारतीय प्राचीन इतिहास का पता चलता है। और ऐसे ही आपका पुरातात्विक स्रोत के अंतर्गत आ जाते हैं आपके अभिलेख हो गई, मुद्राएं हो गई, स्मारक हो गए, कलाकृति हो गई, वस्त्र, ये सब इनके थ्रू हमें पता चलता है। अब हम इनको एक एक करके अच्छे से पढ़ेंगे कि आखिर में हमें अपने भारतीय इतिहास का किस टाइप से क्या क्या सोर्सेज हैं, तो उनके बारे में हम देखते हैं। तो आपको जैसे मैंने ऊपर बताया कि टू इम्पॉर्टेंट सोर्सेज आपके, एक तो साहित्यिक स्रोत और दूसरा है आपका पुरातात्विक स्रोत। ऐसे आपका और भी इंपॉर्टेंट सोर्स होते हैं जिसके थ्रू हम क्या करते हैं, अपने प्राचीन भारतीय इतिहास का पता करते हैं, मीन्स उसके सोर्स। तो आपका एक तो हो गया पुरातात्विक स्रोत, दूसरा आपका साहित्यिक और तीसरा आपका हो जाता है विदेशी यात्राओं के विवरण। अब जैसे कि आपने सुन भी रखा है कि कई जो पहले के टाइम पे हमारे देश में क्या आते थे, बहुत से विदेशी आते थे, तो वो सब भी कुछ ना कुछ बुक्स लिखा करते थे जिसके थ्रू हमें क्या पता चलता था, अपने प्राचीन भारतीय इतिहास का पता चलता था। क्योंकि वो उस टाइम पे क्या करते थे, बुक्स लिख के हमारे भारत के बारे में मान लो वो करने आए, भ्रमण करने आए, और फिर भ्रमण करके वो क्या करने चले गए, मतलब उसके बारे में लिख कर चले गए। तो इस टाइप से हमें अपने भारत के बारे में पता चलता है। जैसे कि आपने भी सुन रखा होगा कि ह्वेनसांग आए थे, जो द्वितीय वो चंद्रगुप्त द्वितीय थे, उनके टाइम पे कौन आया था, ह्वेनसांग आए थे। तो उन्होंने सी यू की करके बुक एक लिखी थी। तो वो आखिर में क्या थे, एक विदेशी यात्री तो थे ना, तो उन्होंने अपने भारत के बारे में उस बुक में लिखा था। तो उन बुक्स के थ्रू भी हमें क्या पता चलता है, अपने प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में पता चलता है।
और जो विदेशी लोग हैं उनके मुँह से उन्होंने खुद अप, हमारे भारत के बारे में कुछ ना कुछ वर्णन कर रखा है कि हाँ पुराने टाइम पे ये ये चीज़ें होती थी। तो इस टाइप से हमें ये चीज़ें जानने को मिलती हैं कि हम कैसे अपने प्राचीन इतिहास के बारे में पता करते हैं। अब हम इनको एक एक करके डिस्कस करेंगे। फर्स्ट मैं आपको डिस्कस करती हूँ साहित्यिक वो साहित्यिक स्रोत के बारे में कि क्या क्या स्रोत हैं। तो भारत के इतिहास के संदर्भ में सार्वत्रिक स्रोत साहित्यिक स्रोत हैं, मतलब सबसे ज़्यादा स्रोत हमें साहित्यिक स्रोत के ही थ्रू में पता चलता है। प्राचीन काल में पुस्तकें हाथ से लिखी जाती थी। हाथ से लिखी गई इन पुस्तकों को हम क्या कहते थे, पांडुलिपि कहा जाता था। आपने अगर एट्थ क्लास में आपने पढ़ भी रखा होगा कि जो हाथ से पुस्तकें लिखी जाती थी उनको हम पांडुलिपि कहते थे और इंग्लिश में मैनुस्क्रिप्ट कहते थे, ठीक है। पांडुलिपियों को ताड़पत्रों और भोजपत्रों पर भी लिखा जाता था, जो मैंने आपको बताया भी कि पत्तों पे भी लिखी जाती थी कुछ कुछ चीज़ें, तो उनके थ्रू ही हमें पता चलता है। तो इसमें ना आपको दो टाइप से हम इसमें बांट देते हैं, एक तो आपका वो धार्मिक साहित्य हो गया और दूसरा आपका हो गया गैर धार्मिक साहित्य और लौकिक साहित्य। तो धा-, धार्मिक साहित्य में हो जाता है ना आपका कि भारत में प्राचीन काल में तीन मुख्य धर्मों हिंदू, बौद्ध और जैन धर्मों का उदय हुआ था और इन धर्मों के विस्तार के साथ विभिन्न विभिन्न दार्शनिक विद्वानों, धर्माचार्यों द्वारा अनेक धार्मिक पुस्तकों की रचना भी की गई और इन रचनाओं में प्राचीन भारत के समाज, संस्कृति कैसी थी, स्थापत्य, लोगों की जीवन शैली, उनकी अर्थव्यवस्था इत्यादि से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी देखने को मिलती है। तो ये आपके आ जाते हैं धार्मिक साहित्य, जिसमें जो हिंदू, बौद्ध धर्म, जैन धर्म, इन सब के जो बुक्स होते थे उन्होंने विद्वानों ने बुक्स लिखी थी और उसके अंदर हमारे समाज की जीवन शैली, अर्थव्यवस्था, सांस्कृतिक समाज कैसा था उनके बारे में लिखा था इसके थ्रू। तो अब इसमें हम देखें कौन कौन सी रचनाएं हैं। एक तो आपका आ जाता है धार्मिक साहित्य की प्रमुख रचनाएं ये हैं आपकी। फर्स्ट आपकी है हिंदू धर्म से संबंधित साहित्य। जैसे कि इसमें अब लिखा हुआ है कि हिंदू धर्म से संबंधित साहित्य में इसमें क्या आ जाता है आपका कि जैसे वेद हो गए, वेदांग हो गए, उपनिषद हो गए, स्मृतियाँ, पुराण, रामायण एवं महाभारत। तो इनके थ्रू भी हमें क्या पता चलता है, अपने एक तरीके से प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में पता चलता है। जैसे कि आपने देख रखा है कि हमारा जो वेद है वो सबसे ज़्यादा पुराना जो वेद है हमारा ऋग्वेद, उसमें गायत्री मंत्र इन सब के बारे में मतलब अब आपको वर्णन दे-, देखने को मिलता है। तो ये चीज़ें क्या हमें बताती हैं, हमारे प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में बताती हैं। वैसे मैंने आपको ना इसके अच्छे से ना कंसेप्ट बिल्कुल क्लियर करते हुए आपका जो मैंने क्ला वो लिए ना क्लासेस हैं जिसमें आपको मैंने इसकी वो पढ़ा रखा है, पूरा चैप्टर समझा रखा है, उसके अंदर मैंने बहुत आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है। यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एक बता रही हूँ कि इस टाइप से आपको इस क्वेश्चन के अंदर ये ये आंसर लिखना है, तो इसलिए मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट बनाऊंगी जिससे कि बच्चों को कोई प्रॉब्लम ना हो जिन बच्चों ने पढ़ रखा हो। अब हम देखते हैं सेकेंड आपका वेद। इसमें क्या है कि वेद जो है हमारा क्या है, ठीक है, हिंदू धर्म में वेद अति महत्वपूर्ण साहित्य होता है। जैसे कि आप जानते हैं कि जो चार वेद होते हैं, एक तो आपका हो जाता है ऋग्वेद जो सबसे पुराना वे-, वेद है, दूसरा आपका होता है यजुर्वेद, तीसरा सामवेद और चौथा आपका अर्थवेद। जो अर्थवेद है वो सबसे ज़्यादा नया वेद है और जिसमें आप देखते हैं कि जादू टोने के बारे में पता चलता है। तो ये सब क्या है, और यजुर्वेद में हमें यज्ञ के नियमों के बारे में पता चलता है। तो इन वेदों के बारे में भी हमें क्या अपने प्राचीन भारतीय इतिहास के बारे में जानने को मिलता है कि पहले के टाइम पे कैसे यज्ञ के क्या क्या नियम थे, हमें जो जितनी भी हमारे धार्मिक विधि विधान होते हैं उनके बारे में पता चलता है इन वेदों के थ्रू। नेक्स्ट है आपका जो थर्ड आपका जो धार्मिक साहित्य के अंदर आपका आरण्यक। अभी आरण्यक क्या होता है? आरण्यक जैसे कि ये आरण्य शब्द से बना है, जिसका शब्द होता है ना, शाब्दिक अर्थ होता है वन। जैसे कि आपने देख रखा है कि जिन्हें वन में ऋषियों द्वारा लिखा जाता है तो उन्हीं को हमने आरण्यक कहा है। जो ऋषि मुनियों द्वारा जो वन में लिखे जाते हैं ना, उन्हीं को हमने आरण्यक कहा है। और उन आरण्यक के द्वारा भी हमें अपने प्राचीन भारत के बारे में जानने का एक तरीके से ये सोर्स उसके रूप में है। फोर्थ है आपका उपनिषद। अब उपनिषद क्या होते हैं? उप मतलब होता है समीप और निषद का मतलब होता है बैठना। जो हम गुरुओं के इतने इसमें ये लिखा है ना कि वह रहस्य विद्या जिसके, जिसका ज्ञान गुरु के समीप बैठकर किया जाता था, उसे उपनिषद कहा जाता था। तो वही चीज़ है कि इसके थ्रू भी हमें जो हमारे उपनिषद है वो आप जानते हैं कि 108 उपनिषद है। हमारे कितने उपनिषद हैं? 108 उपनिषद। और इन्हीं के थ्रू हमें क्या पता चलता है? अपने प्राचीन भारतीय इतिहास के हमें देखने को पता चलता है। अगर आपको इसके, अगर आपको पूरा अच्छे से समझना है तो आप मेरी जो इसका मैंने आपको क्लासेस प्रोवाइड करवा रखी हैं क्लास, उसके थ्रू आप समझ सकते हैं। इसमें मैं आपको एक शॉर्ट में हर चीज़ बता रही हूँ कि कौन कौन से सोर्सेज हैं आपके प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के। तो आप इसको खुद भी एक बार पढ़ सकते हैं। मैं आपको इसका पीडीएफ का लिंक इसके डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी, या तो आपको मैंने जो क्लास नोट्स की जो पीडीएफ प्रोवाइड करवा रखी है आप उसको एक बार रीड आउट कर लेना, उसमें भी यही चीज़ें लिखी हुई हैं। नेक्स्ट है आपका फिफ्थ है पुराण। तो पुराण का शाब्दिक अर्थ है प्राचीन। इट मीन्स जो पुराण प्राचीन धर्म, संस्कृति एवं राजवंशों के बारे में विस्तृत सूचना देते हैं। पुराणों की जो संख्या है वो हमारी अट्ठारह है और जो उपनिषद है वो हमारे 108 हैं, जिसमें ब्रह्म, मत्स्य और विष्णु पुराण जो आपने पढ़ रखे, तो इसमें सबसे ज़्यादा जो पुराना पुराण होता है ना वो मत्स्य पुराण है। कौन सा पुराण है सबसे ज़्यादा पुराना? मत्स्य पुराण है। तो इन पुराणों के थ्रू भी हमें अपने किसके बारे में पता चलता है? प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में पता चलता है। उसमें जो, जो भी चीज़ें लिखी होती थी, संस्कृति जो भी चीज़ें लिखा होती थी, उसी के थ्रू हम एक तरीके से आइडिया लगाते हैं कि हाँ हमारे प्राचीन भारत इतिहास कुछ इस टाइप से था। तो आपने देख लिया। नेक्स्ट है आपका महाकाव्य। अब जैसे कि आप महाकाव्य, जैसे आप जानते हैं कि महाकाव्य के अंतर्गत हमारे दो आते हैं मेन, एक तो आपका रामायण, दूसरा आपका महाभारत। तो इनके थ्रू भी हमें अपने प्राचीन भारत के बारे में जानने का एक मौका मिलता है कि हाँ हमारा प्राचीन भारत कैसा था। वो जो जैसे इसमें लिख रखा है कि रामायण को आर्यों की अन्य का विजय का प्रतीक मान सकते हैं। तो ये चीज़ किस बेस पे कही गई है? जो हमारे रामायण में लिखी गई है उन्हीं चीज़ों के बेस पे तो हम कुछ कहते हैं ना कि हाँ ऐसी चीज़ें हुआ करती थी पहले, तो यही चीज़ें हैं, ऐसे इसके बारे में पता चलता है। जैसे कि आपको श्रीलंका का प्रसार का वर्णन मिलता है, तो ये सब चीज़ किन के कैसे दिखाया गया है हमें, ये हमें अपने जो हमारी महा रामायण बुक्स होती हैं और जो हमारी महाभारत की बुक होती हैं उनके थ्रू हमें देखने को मिलता है, जो हमारे साहित्यिक होते हैं रामायण और महाभारत के। तो इनके थ्रू हमें अपने प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में जानने का एक मौका मिलता है। सेवन्थ है आपका बौद्ध धर्म से संबंधित जो साहित्य लिखे होते थे, और जो बौद्ध धर्म से लिखे जो साहित्य होते थे उनको क्या कहा जाता था? जातक कहा जाता था। उनको क्या कहते थे उनकी बुकों को?
जातक कहते थे उनको, ठीक है। तो इनके थ्रू भी हमें पता चलता है कि महात्मा बुद्ध के जैसे कि जो उनका वर्णन मिलता है पूरा, जो महात्मा बुद्ध थे उनके जीवन शैली का पूरा वर्णन मिलता है कि हाँ उन्होंने कब शिक्षा प्राप्त करी, उनको उन्होंने किस गुरु से शिक्षा प्राप्त करी और कहाँ पे उन्होंने बैठ के अपनी शिक्षा प्राप्त करी थी कि हाँ महाबोधि ट्री के नीचे। तो इनके थ्रू हमें पता चलता है कि हाँ कैसे हमारा होता था। अब जो हमारे इसमें ये भी है कि हमारे थ्री पिटक हैं, एक तो आपका सूत पिटक, एक विनय पिटक और एक अभिधम्म पिटक कहते हैं। तो इनके थ्रू ये जो इनकी बुक्स होती थी एक तरीके से, इन इसके थ्रू भी हमें अपने प्राचीन भारत के समाज की जानकारी मिलती है, ठीक है। नेक्स्ट ऐसे आपका जैन धर्म की साहित्यिक बुक हो गई। जैन धर्म की साहित्यिक बुकों को क्या कहते हैं हम, वो कहते हैं आगम कहते हैं। क्या कहते हैं? आगम। और ऐसी जो बौद्ध धर्म की बुक थी उसको क्या कहते थे? जातक कहते थे, ठीक है। तो अगर आपको याद भी करना ना तो याद कर सकते हैं, जैसे कि बौद्ध का ब से स्टार्ट होता है, परंतु जो उसकी बुक्स नेम है ना वो जय जा से जैन वाली स्टार्ट होती है, मतलब जातक। और ऐसी अगर जैन धर्म की है तो वो आगम है, तो इनके थ्रू भी हमें पता चलता है। अब हम देखते हैं गैर धार्मिक साहित्य कौन कौन से हैं। अब गैर धार्मिक साहित्य में ना आपके जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो पतंजलि की जो बुक्स लिखी हो जाती हैं या जो विदेशी जो आते थे लोग उनके थ्रू लिखी हुई बुकें होती हैं। जैसे इसमें शॉर्ट में लिखकर पतंजलि द्वारा महाभाष्य है, कालिदास द्वारा जो रचित है मल मालविका अग्निमित्रम, तो इनके थ्रू हमें पता चलता है अपने इतिहास के हमें, जिसमें हम शुंग वंश के इतिहास के हमें जान पाते हैं। फिर बाण भट्ट के द्वारा लिखी गई हर्षवर्धन की जीवनी होती है, जो हर्षचरिता, जो हर्षवर्धन का काल था उनके बारे में देख पाते हैं हम। कल्हण द्वारा जो रचित रंजनी रंगनी है जिसमें कश्मीर का वर्णन किया गया है, कश्मीर के एक तरीके से सुंदरता का वर्णन किया गया है। तो इसके थ्रू हम सब जान पा रहे हैं कि हाँ कैसे एक तो ये तो हमारी हो गई गैर धार्मिक, और जो ऊपर थी वो हमारी कैसी थी धार्मिक, पर ये किसके अंदर आ गए हमारे साहित्यिक स्रोत के अंदर। इट मीन्स जो साहित्यिक स्रोत है आपका, आपको मैं बता देती हूँ, जैसे साहित्यिक स्रोत हो गया उसको हमने दो भागों में बांट के पढ़ लिया, एक तो धार्मिक जो साहित्यिक बुक होती हैं और दूसरी आपकी गैर धार्मिक हो गई। गैर धार्मिक में जो आपके जो विदेशी जो लोग आते थे या जो हमारे देश में रहने वाले जो कवि होते थे वो उनके द्वारा जो लिखी गई बुकें होती थी, जैसे कि बाण भट्ट के द्वारा हर्षचरिता लिखी गई है, हर्ष हर्ष के उसके ऊपर जीवनी के ऊपर, तो इन चीज़ों के बारे में, ठीक है। अब हम देखते हैं कि पुरातात्विक स्रोत में क्या क्या है। तो पुरातात्विक स्रोत जैसे कि मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि इसके अंतर्गत आते हैं आपके अभिलेख आ जाते हैं, सिक्के आ जाते हैं, स्मारक आ जाते हैं, भवन, मूर्तियाँ, वस्त्र, जो भी चीज़ें देखने को आपके पास, जैसे कि कोई भी सामान हो गया, उन चीज़ को हम पुरातात्विक स्रोत के अंदर रखते हैं। जैसे आपका अभिलेख हो गया, तो अभिलेख में क्या है कि अभिलेख वह लेख होते थे ना जो किसी पत्थर पे लिखे जाते थे। ये आपको ये नहीं कि आपको इसके अंदर ताड़ पात पत्थरों के ऊपर लिखे जाते थे, ऐसा नहीं होता था। जैसे पांडुलिपि लिखी जाती थी, ये वैसी नहीं होती थी, ये पत्थरों के ऊपर होता था। इट मीन्स ना उस पर खोद कर ना कुछ डिज़ाइन बनाया जाता। जैसे कि अगर आप पुराने टाइम में अगर आपने देखी होंगी बुक्स, अगर आपने पढ़ी होंगी तो उसमें लिखा भी जाता था कि गुफाएँ होती थी ना, गुफाओं के अंदर किसी किसी जानवर की पिक्चर बनी होती थी, तो उस उससे ना हमें एक आइडिया लगता था कि हाँ इस टाइम से लोग पहले रहा करते थे। पत्थरों पे ना बिल्कुल गुदा हुआ रहता था कुछ कुछ अक्षरों में या कुछ डिज़ाइन बने हुए होते थे, उस बेस पे हम आइडिया लगाते कि हाँ हमारा प्राचीन भारतीय इतिहास किस टाइप से था। तो ये आपके हो जाते हैं अभिलेख हो जाते हैं, ठीक है।
नेक्स्ट आपका हो जाता है जैसे कि सिक्के एवं मुद्राएँ। तो सिक्के एवं मुद्राओं के थ्रू हमें कैसे पता चलता है कि मुद्राओं से भी किसी भी शासक या साम्राज्य की आर्थिक स्थिति का पता चलता है। जैसे कि मैंने आपको बताया भी था कि अगर किसी साम्राज्य में पहले सोने के सिक्के चला करते थे, किसी में चांदी के चला करते थे, किसी में टंके के, तो इसके बेस पर हम बता सकते हैं कि उस टाइम पे जो साम्राज्य की जो स्थिति थी वहाँ का शासक किस टाइप से था, वो शासक कितना ज़्यादा शक्तिशाली था, कितना ज़्यादा कमज़ोर था, तो इसके थ्रू हम पता कर पाते हैं। जैसे सिक्कों से विभिन्न शासकों की साम्राज्य की सीमाएँ भी पता करती चलती थी। जैसे क्योंकि अगर मान लीजिए कि कुछ जैसे ये सिक्के हैं, मान लीजिए आपके जो सोने का सिक्का है वो आपका इतना बड़ा क्षेत्र है और इतने तक ही सोने के सिक्के चले, तो आपको ये पता चल गया ना कि इस शासक का जो शासन था वो इतने तक के एरिया में था और इतने तक के एरिया में दूसरे सिक्के चलने लग जाते थे। तो इस टाइप से हम सीमाओं का भी निर्धारण कर सकते हैं। ये सभी पॉइंटों को ना मैंने अच्छे से उन कंसेप्ट वाली जो वीडियो है ना मैंने उसके अंदर आपको अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है, तो आप वहाँ से जाकर इसको रीड आउट कर लेना, ओके। एंड इसका थर्ड पॉइंट है आपका स्मारक। अब स्मारक क्या हो जाते हैं, जो आपकी जो वो बने होते थे, जैसे आप कुतुब मीनार आप देखते हैं, लाल किला देखते हैं, तो ये सब क्या है, स्मारक है। तो इनके थ्रू भी हम क्या कर पाते हैं, अपनी संस्कृति का, धार्मिक चीज़ों का पता कर पाते हैं। जैसे उस टाइम पे भवन बना करते थे तो उनके थ्रू हम जान पाते थे कि हाँ वो भवन का वो जो नक्काशी है वो किस टाइप से, तो उस टाइम पे कैसी नक्काशी चलती थी, उस टाइम पे जो राजघराना था वो किस टाइप से था, तो इसके थ्रू भी हम पता ईजिली लगा पाते हैं अपने प्राचीन भारत के इतिहास के बारे में। फोर्थ पॉइंट आपका मिट्टी के बर्तन, उपकरण आभूषण। जैसे कि आप जानते हैं आभूषण के थ्रू भी हम देख पाते हैं कि हमारा पुराना टाइम पीरियड किस टाइप का था। जैसे आप, आपने सुन रखा होगा समुद्रगुप्त के बारे में, जिसमें आपने उनके सिक्के के बारे में बहुत ज़्यादा चर्चा सुनी होगी कि उन्होंने उस टाइम पे अपने जो सिक्के थे उसके ऊपर उनकी क्या है, जो समुद्रगुप्त है उनकी वीणा बजाते हुए वो थी, एक वो थी स्टिकर था उनका बना हुआ। तो उससे हम क्या बोलते हैं कि जो समुद्रगुप्त थे वो क्या थे, वो थे एक तरीके से वो वीणा वादक थे एक तरीके से, उनको प्रेम था उस चीज़ से, संगीत से प्रेम था। तो ये चीज़ इसके थ्रू ही हमें हर चीज़ के बारे में पता चलता है। अगर कोई भी छोटे से छोटे सामान भी दिखते हैं ना पुराने टाइम का, तो उसके थ्रू हम एक आइडिया लगा सकते हैं कि हाँ उस टाइम पे ऐसी चीज़ें हुआ करती थी, चाहे वो हंड्रेड परसेंट श्योर हो या ना हो, बट हाँ उस चीज़ के बारे में आप एक आइडिया तो लगा सकते हैं ना कि ऐसी चीज़ें थी हमारे टाइम पे। तो यही चीज़ें थी कि भारत के विभिन्न क्षेत्रों में से खुदाई में मिट्टी के बर्तन, पाषाण एवं धातु उपकरण, आभूषण आदि प्राप्त हुए और इनके अध्ययन से उस युग की कला का पर प्रकाश पड़ता है। तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा। ये आपके थे पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत में आपने क्या क्या पढ़ा, सिक्के पढ़े, स्मारक पढ़े, इमारतें पढ़ी और जो मिट्टी बर्तन, आभूषण, इनके थ्रू आप पता लगाते हैं। ऐसी आपका जो वो था साहित्यिक स्रोत था, साहित्यिक स्रोत में आपने क्या पढ़ा, साहित्यिक स्रोत में आपने पढ़ा कि वेद, पुराण, और पांडुलिपि आपकी जो हो गई, और आरण्यक हो गए, उपनिषद हो गए, इनके थ्रू ये तो आपके हो गए थे धार्मिक साहित्य के अंदर। और गैर धार्मिक साहित्य के अंदर आपके क्या जाते थे, जो मान लीजिए कल्हण द्वारा कश्मीर की रचतरंगिणी लिखी गई कश्मीर के ऊपर, और ये हर्षवर्धन के जो दरबारी कवि थे बाणभट्ट, उन्होंने उनकी हर्षचरिता लिखी थी। तो इस टाइप से हम इसके बारे में बताते हैं। तो आई होप आपको समझ में आ चुका होगा कि इस क्वेश्चन को आपको किस वे में डिज़ाइन करके लिखना था। अगर आपका ये फिफ्टीन मार्क्स का क्वेश्चन आता है और आप इस चीज़ों को अच्छे से, वो फिफ्टीन मार्क्स का ये क्वेश्चन आता है तो आप इसको अच्छे से अगर एक्सप्लेन करके आ जाते हैं तो आपके मार्क्स कहीं नहीं जाएंगे। और आप इसको पॉइंट वाइज भी लिख के आएंगे ना तो टीचर के ऊपर एक अच्छा इंप्रेशन भी पड़ता है, क्योंकि टीचर को साफ साफ चीज़ें नज़र आ रही होती हैं, कोई वो नहीं बनती, खिचड़ी नहीं बनती जिससे उनको प्रॉब्लम हो कोई भी कंसेप्ट समझने में। तो अगर आप जितने अच्छे से उनको अच्छे से एक्सप्लेन करके आएंगे तो उतने ही अच्छे मार्क्स गेन करना आपके लिए ज़्यादा प्रॉफिटेबल होगा और आप अच्छे स्कोर ला पाएंगे अपने इस सब्जेक्ट में। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय। और हाँ, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर करना जिससे कि उनकी भी हेल्प हो सके। थैंक यू सो मच अब इस वीडियो का एंड तक देखने के लिए।